हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ वजीर्याला साब ने इस्तिफा दे दिया है इन्शाला हफ़ते के अंदर तमाम दोस्तों से मिलके नए हकुमत बनाएंगे तेही के अदम एतमाद का ड्रॉप सीन बलोचिस्तान में नए सियासी बोहरान का जनम वजिर आजम का मश्वरा सरांखों पर वजिर आला सनाउला जही ने इस्तिफा दे दिया गवाना बलोचिस्तान में इस्तिफा खुबूल कर लिया मखलूस हुकूमत चलाना आसान नहीं होता साथियों पर जबर्दस्ती मुस्लित होना नहीं चाहता था एक्तिदार आने जाने वाली चीज़ है अवामने मुनासिक समझा तो खिदमत करता रहूंगा सनाओला जहरी पैसले पर मुत्में आपोजीशनर मुनहरे फरकान ने सनाओला जहरी के खिलाफ तैरी के अदम एतमाद वापस ले ली बलोचिस्तान से अमली का इजलाथ गेर मुना मुद्ध के लिए मुल्तवी सनाओला जहरी का इस्तीफा अच्छी खबर जरूरी नहीं अगला वजीर आला नून लीक का हो सर्फरास बुक्ती की गुफ्तगू सौहले बहतानी सर्फरास बुक्ती और चंगेस मरी वजीर आला बलोचिस्तान के मतवक्य उमीदबार वजीर आज़म शायद खाकान अबासी की नवाज शरीक से मुलकात सनावला जहरी के स्टीफ़े के बाद बलोचिस्तान की बदलती स्यासी सुरुतिहार और सेनेट एलेक्शन पर बात ची आज भी सुप्रीम कोड के साथ कोई जगड़ा या कोई कान्फलिक्ट नहीं है मैं इस सारे दुख घम भूलना चाहता हूं मैं चाहता हूं कि मैं अपने मुलक कौम के वसी तर मफाद में इनको भूनू मुझे भूलने दो यार इनको लेकिन ये सलूक ठीक नहीं है एक तो गलत फैसला डिस्कौलिफिकेशन गलत और फिर बाकी फैसला गलत रिमाक्स पास किये गौड़ फादर के सिसलिन माफिया के ना एहली का फैसला गलत अमल दरामत कर लिया लेकिन तसलीम नहीं किया कौम के वसी तर मफाद में दिल पर लगे जखम भूलना चाहता हूं इमरान खान को सादे कमीन करार देने वालों को सलूट करता हूं नवाज शरीफ का वुक उसी में छेट करता है कितने अफसोस की बात एए एक खानदान जो है उसकी इज़त औ नामूस उसकी हुरमत को दाओ पर लगा कर देने वो चुप कर परदे के पीछे बैठ गया है तोपों के सामने उस खानदान को उसके बच्चों को बठा दिया है इमरान खान जिस ठाली में खाता है उसी में छेट करता है एक खानदान की इज़त दाओ पर लगा थी और फुद छुप गया कप्तान की शादी की इतलाद पर नवाज शरीश की तनकीब क्या शादी के खाहिश संगीन जर्म ठहरा तीन दिन से कश्मकश में हूँ क्या कोई बैंक लूटा है शरीफों को 40 साल से जानता हूँ जाती जिन्दगी से मुतालिक बात करना जेद नहीं देता नवाज शरीफ की तनकीद पर कप्तान का जवाबी बाद पुशिद शाने तीसरी और चौती शादी भी इमरान का हक खराद दे दिया ताहरु कादरी इमरान खान का निकाह पढ़ाने आये हैं शेथ रशीद रिश्टा ढून रहे हैं कैप्तिन डिटाइट सफ्तर की तनकीद इमरान खान खातून और निकाह खान की खामोशी इकरार की दलील मुफ्ती अब्दलकवी भी बोल पड़े कस्दीक के तीन दिन बाद खान सहब को वली में की दावत देने का ऐलान आप रेफरेंसेज की समात, नवाज शरीफ, मरियम और कैप्टन रिटाइट सब्दर की एतिसाब अदालत पेशी महरान रब्दान मिल्ट से अलजीजिया और हिल मेटल को ट्रांजाक्शन नहीं हुई सिसीपी की अफसर सिद्रा मंसूर का बयान समात 16 जनवरी तत मलतवी आईमी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से पाकिस्तान में मुतायन जर्मन सफीर की मुलाकात इलाकाई अमन और इस तहकाम के लिए पाक फौची खिद्मात का इत्तरा पीपी बीस्ट अफ़ाल के जिमनी इलेक्शन का मैदान वोटों की गिंती चारी नून लीग और तहरी के इनसाफ के उमीदवारों में कांठे का मुपाबला मुत्वक्षिए ट्रॉम्प की हर्दा सराई ऐसी इमदाद से अच्छा हम रुकी सूखी खा लें देश्टगर्दी के खिलाफ अज़ारों कुर्बानिया मामूली बात नहीं वजिर आला पंजाब शेबाद शरीफ का तकरीब से खिताब वजिर आला सिन ने रेंजिस के खुसूसी एक्तियारात में नवे रोस की तौसी कर दी फोर्सेस कराची में क्याम अम्न के लिए बहुत अच्छा काम कर रही है मुराद अलिश्या खुश से बात शादुत केस प्रोसेक्यूटर की कारकर्दिगी पर सुप्रीम कोट का इजहार बरहमी एड्वोकेट जनरल को मजीद वक्त देने के इस्तदा मुस्तरत चीफ जस्टिस का 15 फेरवरी तक ट्राइल मुकमल करने का हुकू सुप्रीम कोट के एहकामात का असर कटास राजबंदिर का खुश्क तालाब भर गया हिंदु यात्रियों के रिए अश्नान करना मुमकिन सयाहों की बड़ी तादाद भी आने लगी रुपे की बेकदरी से महंगाई की आग भड़केगी काबू पाना स्टेट बैंक के लिए चैलन्ज होगा आलमी रेटिंग एजनसी मूडीज ने खबरदार कर दिया तरीक अदम एत्माद आने से पहले ही कामयाब हो गई सनाला जहरी ने वज़िर अला बलोचिस्तान के उहदे से इस्तीफा दे दिया और गवरन बलोचिस्तान ने इस्तीफा मनजूर भी कर लिया बेशतर अरकान को एत्माद नहीं था इसकी उन पर मसल्लत नहीं रहना चाहता था साबक वज़िर अला ने तसलीम भी कर लिया और कहते हैं कि मखलूत हकूमत चलाना आसान काम नहीं जी हाँ बलोचिस्तान की सियासत में तबदीली देखने में आई है गुज़िश्टा कुछ रोस से हल चल मची हुई थी और आज तहरीक अदम एत्माद लाना थी लेकिन तहरीक अदम एत्माद आने से पहरे ही कामयाब हो गई सनौला जहरी ने वज़िर अला बलोचिस्तान के आहदे से इस्तीफा दे दिया है वज़िर आसम शाहिद खाकान अबासी की जानिब से मशवरा दिया गया था जिस मशवरे को सरांकों पर रखा गया और स्तीफा दे दिया गया इस स्तीफे को गवाना बलोचिस्तान ने मन्सूर कर लिया है बेशतर अलाकीन को एतमाद नहीं था ऐसा कहना था साबिक वज़िर आला का उन्होंने कहा कि इसलिए उन पर वो मसल्लत नहीं रहना चाहते थे साथी साथ साथ साबिक वज़िर आला सनौला जहरी ने ये भी कहा कि मकलूत हकूमत चलाना आसान काम नहीं बलोचिस्तान में सियासी बोहरान का ड्रॉप सी तहरी के अदम एतमाद पेश होने से पहले ही काम्याब वजिर आला मुस्ताफी गोवर्नर ने मंजूरी दे दी जहरी के एक्तदार का सूरज डूप गया अपने बयान में सनावला जहरी ने कहा कि आर्टिकल 130 की शिक 8 के तहट इस्तीफा दिया इक्तदार आने जाने वाली चीज़ है अवाम ने मुनासिब समझा तो खिद्मत करता रहूंगा साबिक वजिर आला ने तस्लीम किया कि बेश्तर अरकान उनसे मुतमें नहीं थे इसलिए जबरदस्ती साथियों पर मसल्लत नहीं रहना चाहता उनका कहना था कि मकलूत हुकूमत चराना आसान नहीं इससे पहले साबिक वजिर आला के तर्जमान जान अचक सई सनौला जहरी के स्तीफे की तरदीब करते रहे जबके साबिक वजिर आला भी तरीक अदम एतमाद नाकाम बनाने के दावे करते रहे वजिर आज़म शाहित खाकान बासी का अपने वजिर आला को बचाने को आपरेशन भी नाकाम रहा मुनहरिफ अरकान समेत आपोजिशन ने राबतों के बावजूद वजिर आज़म के साथ मुलाकात से इंकार किया जिस पर उन्हें मायूस इसलामबाद लोटना पड़ा और अब सवाल जी है के अगला वजिर आला कौन होगा इस बार में बात करते हुए सर्फरास बुक्टी ने कहा कि जरूरी नहीं अगला वजिर आला नून लीक से होगा उनका कहना था कि मुशावरत के बाद ही अगले वजिर आला का फैसला करेंगे सर्फराज बुक्टी ने कहा कि हम मुस्लिम लिग नून के साथ हैं और रहेंगे अगर पार्टी निकाल देगी तो फिर अपना आजाद ग्रूप बना सकते हैं सर्फराज बुक्टी ने अच्छी रिवायत खायम की है उनका शुक्रिया अदा करता हूं सर्फराज बुक्टी का कहाना था कि खाहिश है नवाब सनावला जहरी अपनी सियासत जारी रखे हैं और ने मजीद क्या कहा आपको सुनवाते हैं आज जमूरियत स्टेंचन हुई है बलोचस्तान में उन तमाब इख्यादी दोस्तों को जिन्होंने इस तहरीक में हमारा साथ दी है मैं उनको मबारिक बात देता हूं और उनका शुक्रिया करता हूं चाहे वो जिस भी सियासी तमाद से थे या आजाद हैसियत से थे दूसरा ये है कि मैं नवाब सनावला जहरी साथ का भी शुक्रिया ही अदा करता हूं कि उन्होंने फाइनली ये फैसला कर लिया कि वो मुस्तफी हुए हैं आएंड जमूरी रवायात के मताबिक आएंदा के वजिवाला के लिए तमाम जमादों से जिन जिन ने हमारा साथ दिये उन तमाम जमादों के साथ मुशावरत होगी और मुशावरत से हम इन्शाला ताला एक मेंबर को लेकर आएंगे नून लिक्स होगा? जरूरी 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 नून ल दिन वजीर आला रहे 24 दिसंबर 2015 को वजारत आला का हलव ठाया था उन्होंने 2018 सनावला जहरी के लिए भारी साबित हुआ आपोजिशन और मुनहरिफ लीगी एरकान तहरीक एदम एदमाद ले आए लेकिन तहरीक एदम एदमाद आने से पहले ही काम्याब हो गई और वजीर आजम के मश्वरे पर सनावला जहरी ने अपने आहदे से इस्तीफा दे दिया वजारत आला के मंसब पर कितना अर्सा फाइज रहे इसने मुतालिक आपको बताएं तो सनावला जहरी दो साल पंदरा रोस तक वजीर आला रही है 24 दिसंबर 2015 को उन्होंने वजारत आला का हल पुराया था 2018 उनके इक्तदार का सूरज डबो गया सनावला जहरी के लिए ये साल भारी थाबित हुआ आपोजीशन और मुनहरिफ लीगी अराकीन तहरीक अदम एतमाद आपको बताएं कि सनावला जहरी का स्टीफा जिसके बाद ऑपोजीशन ने तहरीक वापिस ले ली स्पीकर राहीला दुरानी ने तहरीक अदम एतमाद निप्टा दी बलोचिस्तान इसेमली का इजलास गेर मुहिना मुदत के लिए मुल्तवी हो गया आपको ब्रेकिंग निउस दे रहे हैं कि सनावला जहरी के स्टीफे के बाद ऑपोजीशन ने तहरीक अदम एतमाद वापिस ले ली है और स्पीकर राहीला दुरानी ने तहरीक अदम एतमाद निप्टा दी बलोचिस्तान इसेमली का इजलास भी गेर मुहिना मुदत के लिए मुल्तवी कर दिया गया और वजिर अला के स्टीफे के साथ ही सुबाई काबीना भी तहलील हो गई है मुस्ताफी वजिर अला के मुशीर भी औहदों से फारिग हो गए है अक्सियती अलाकीन नए काईद एवान के लिए गवानर के पास जाएंगे गवनर असेमली का इजलास भूलाने की हिदायत करेंगे इजलास में नए काईद एवान का चुनाओ किया जाएगा ताको बताएं कि वजिर अलाकीन स्थिफे के साथ ही सुभाई काईद भी तहलील हो गई है मुस्ताफी वजिर अलाकीन मुशीर भी अपने होदों से फारिग हो गए है अक्सरीती अरकान अब नए काईद एवान के लिए गवनर के पास जाएंगे और गवनर असेमली का इजलास बुराने के हिजाएट करेंगे और इस इजलास में नए काईद एवान का चुनाओ किया जाएगा ऐसे में सवाल ये है कि वजिर अला का निया बलोचिस्तान का निया वजिर अला कौन होगा साले बुतानी सर्फराज बुक्टी नवाब जादा जंगेज मरी के नाम सामने आ गाए तीनों का तालुक मुस्लिम लीग नून से है सर्फराज बुक्टी साब एक हकूमत में वजिर अधाखला थे तबके साले बुतानी निगरान वजिर अला बलोचिस्तान रह चुके है नवाब जादा जंगेज मरी नवाब खेर बख्श मरी के साब्जादे हैं सनाला जहरी के बाद बलोचिस्तान का वजिर अला कौन होगा दोर धूप जोर तोर अरूच पर साले बुतानी, सरफरास बुक्टी और नवाबजादा चंगेज मरी दौर में सबसे आ गए तीनों का तालुक मुस्लिम लीग नून से है सूबे के एक्तदार का सहरा किसके सर सजेगा आएंदाद चंद दिन आहम होंगे बजारत आला के उमीदवार सरफरास बुक्टी साबिक हुकूमत में वजीर दाखला थे साले बुतानी निगरान वजीर आला बलोचिस्तान रह चुके हैं नवाबजादा जंगेज मरी, नवाबखेर बक्ष मरी के साहबजादे हैं सरफरास बुक्टी का दावा है कि एक हफ़ते में नए वजीर आला का इंतखाब कर लेंगे दिल्चस्प आमिर ये है कि सना उल्ला जहरी के भाई मीर जफर उल्ला जहरी भी तहरी के अदम एतमाद के हामी थे उनका कहना है कि साबिक वजीर आला अरकान का एतमाद खोच के थे झाल झाल